Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, 2023 में अब GST REGISTRATION और उसको कंप्लीट तरीके से प्रोसेस करवाने के लिए जो नया मेथड और जो नए अमेंडमेंट्स आपको ध्यान में रखने हैं, इस सेशन में समझ में आएगा। ध्यान से सुनिएगा, सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी कि आपका REGISTRATION जो है एक बारी में अप्रूव हो जाए। आप जो है जब जीएसटी का REGISTRATION अप्लाई करते हैं तो REG 01 जब आप फाइल कर रहे हैं तो REG 01 file करते समय जो प्रोसेस रहता है इसमें आपके पास दो तरीके से REGISTRATION को ऑथेंटिकेट करवाना पड़ता है। एक प्रोसेस है कि आपने आधार ऑथेंटिकेशन कराया, यानी कि आपने आधार ऑथेंटिकेशन कर लिया, आपने आधार ओटीपी के जरिए वेरीफाई कर लिया। दूसरा होता है आपने आधार ऑथेंटिकेशन नहीं किया और आपने फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए ऑप्शन जो है वो ले लिया है। तो या तो आप आधार ऑथेंटिकेशन कराएंगे या आप आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराएंगे। सबसे पहले बात को समझिएगा, अगर आप आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराते हैं, आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराते हैं तो आपको REGISTRATION देने से पहले, आपको REG 06 देने से पहले प्रॉपर ऑफिसर आपका मैंडेटरीली फिजिकल वेरिफिकेशन जो है वो करेंगे और फिजिकल वेरिफिकेशन की रिपोर्ट वगैरह जो है वो REG 30 में अपलोड होगी। ये मैंडेटरी कब है? जब आप आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराते हैं। जो पहले हो रहा था वो अभी भी होगा 2023 में भी। अब यहां पर आपका आधार ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ, फिजिकल वेरिफिकेशन होने के बाद आपका REG 06 यानी कि REGISTRATION सर्टिफिकेट आ गया, REGISTRATION कंप्लीट हो गया। एक महीने के बाद अगर प्रॉपर ऑफिसर को पता लगता है कि आपके यहां पर गड़बड़ी हो रही है तो आफ्टर REGISTRATION वो जब मर्जी चाहे आपके यहां फिजिकल वेरिफिकेशन कर सकता है। इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, पहले भी नहीं थी, अब भी नहीं है। तो आधार ऑथेंटिकेशन नहीं होने की सिचुएशन में आपका फिजिकल वेरिफिकेशन दोनों ही केस में होगा, REGISTRATION आने से पहले भी, REGISTRATION आने के बाद। अब आइए, आप ऐसे टैक्स पेयर हैं जिन्होंने आधार ऑथेंटिकेशन को ऑप्ट किया, आपने आधार ऑथेंटिकेशन कर भी दिया, सक्सेसफुल भी हो गया, ARN जनरेट हुआ आधार ऑथेंटिकेशन आने के बाद और वो कंप्लीट होने के बाद। तो अभी तक जो प्रोसेस था वो ये था, 2022 तक की अगर हम लोग बात करें तो आधार ऑथेंटिकेशन अगर आपका कंप्लीट हो गया है तो REGISTRATION देने से पहले, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, REGISTRATION देने से पहले प्रॉपर ऑफिसर आपका फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं कर सकते थे।
आधार ऑथेंटिकेशन आपने कर लिया, अब REGISTRATION देना होगा प्रॉपर ऑफिसर को। फिजिकल वेरिफिकेशन के पॉइंट पे वो आपका REGISTRATION होल्ड नहीं कर सकते थे, और फिजिकल वेरिफिकेशन अगर करना है तो आप REGISTRATION के बाद पोस्ट REGISTRATION एक बार आरईजी जीरो सिक्स दीजिए, और अगर आपको शक लगता है, डाउट होता है जेन्युइनिटी पे, तो उसके बाद REGISTRATION देने के बाद आपके यहाँ का फिजिकल वेरिफिकेशन जो है वो हुआ करता था। ये थे प्रोविजंस 2022 तक। आधार ऑथेंटिकेशन होने के क्रम में REGISTRATION आने से पहले कोई फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं होगा। REGISTRATION मिलने के बाद फिजिकल वेरिफिकेशन बिल्कुल हो सकता है अगर आप डाउटफुल पाए गए। लेकिन अब 2023 में इस सिचुएशन में जहाँ आपका आधार ऑथेंटिकेशन हुआ पड़ा है और पहले फिजिकल वेरिफिकेशन का ऑप्शन नहीं था, अब, अब यहाँ पर, अब यहाँ पर फिजिकल वेरिफिकेशन जो है वो कर सकते हैं प्रॉपर ऑफिसर। भले ही आपका आधार ऑथेंटिकेशन किया गया है तो भी REGISTRATION देने से पहले आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा। ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। सर ऐसा क्यों होगा? ऐसा इसलिए होगा कि गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट कर दिया है अब रूल 25 के अंदर, और गवर्नमेंट ने ये बता दिया है कि आपका आधार ऑथेंटिकेशन होने के बावजूद भी अगर आप, अगर आप साबित हो गए हैं, अगर आपके अगेंस्ट कोई ऐसा, कोई ऐसा डेटा है प्रॉपर ऑफिसर के पास जिससे यह पता लगता है कि आप जेन्युइन नहीं हैं, तो आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा ही होगा, चाहे आप आधार ऑथेंटिकेशन कर भी लीजिएगा तब भी। लेट सपोज आपका एक पैन नंबर था, आप इस पैन नंबर पे गलत तरीके से input tax credit pass on करके या इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल करके आए थे, फ्रॉड करके आए थे, और इस पैन नंबर के ऊपर जो GST REGISTRATION दे रखा था ऑफिसर ने, वो कैंसिल कर दिया गया है डिपार्टमेंट के द्वारा। अब आप क्या करते हैं, इस पैन नंबर पे न्यू REGISTRATION के लिए अप्लाई कर रहे हैं और इसमें आधार ऑथेंटिकेशन भी कर देते हैं। तो प्रॉब्लम यहाँ आ रही थी गवर्नमेंट को कि आप जब न्यू एप्लीकेशन डालते हैं GST REGISTRATION के लिए और आपका आधार ऑथेंटिकेशन हो चुका, तो REGISTRATION देने से पहले फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं होता।
दीजिए REGISTRATION, उसके बाद जाकर के कार्रवाई कीजिए, जहां पर बड़ी दिक्कत भी आती थी बाद में, चलो ठीक है जो हो रहा है चलने दो। लेकिन अब गवर्नमेंट ने कह दिया है कि भैया अगर आपको as a proper officer doubt है कि नहीं, यहां पर डेटा एनालिटिक्स ये बता रहे हैं कि ये रिस्की टैक्स पेयर है, तो आप REGISTRATION देने से पहले इसका फिजिकल वेरिफिकेशन करेंगे, भले ही इसने आधार ऑथेंटिकेशन क्यों ही ना कर रखा हो। तो ये काफी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट GST REGISTRATION के लिए 2023 में कर दी गई है। तो अगर आप ऐसे किसी केस को हैंडल करते हैं जो ऑलरेडी कैंसल्ड है और फिर उसके पैन पे आप जीएसटी अप्लाई करते हैं, तो आपको इन परिस्थितियों का सामना जो है वो करना पड़ सकता है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो जो हमारा नोटिफिकेशन 38 आया था, जिसके अंदर फिजिकल वेरिफिकेशन की बात लिखी गई थी, जिसको हम लोगों ने अपने जीएसटी प्रैक्टिकल फुल कोर्स के अंदर ओल्ड रूल्स के साथ साथ नए रूल्स के अमेंडमेंट भी आपको बताए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक इस फुल कोर्स का बेनिफिट नहीं लिया है, अपडेटेड कोर्स का बेनिफिट नहीं लिया है, तो 180 घंटे की क्लासेस के साथ आप इस पूरे कोर्स का मजा ले सकते हैं। एक साल और छह महीने की वैलिडिटी आपको दी जाएगी with unlimited mobile and laptop access. आपको नंबर स्क्रीन पे दिए गए हैं, इन नंबर्स पे कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए। आप जीएसटी के इस कोर्स को ज्वाइन करके अपनी जीएसटी की प्रैक्टिस और कंसल्टेंसी जो है वो काफी हद तक इंप्रूव कर सकते हैं। अब अगर देखेंगे आप नोटिफिकेशन नंबर जो हमारा 38 है, जिसने REGISTRATION के लिए फिजिकल वेरिफिकेशन की बात करी थी, उसमें इन्होंने लिखा है where the physical verification of the business place is required before grant of registration. Registration मिलने से पहले कौन से सर्कमस्टांसेस में जो दिए गए हैं सब रूल 9 के अंदर आपको ये देखना होगा। रूल 9 का सब रूल 1 जो है वो कौन से सर्कमस्टांसेस की बात करता है। अगर आपको मैं दिखाऊं तो रूल 9 का सब रूल 1 जो है इसके प्रोवाइजो में कुछ इन्होंने दे रखे हैं पैरामीटर्स। इसमें जो दूसरा पैरामीटर्स है, a person who has undergone authentication of Aadhaar, यानी कि आपने आधार ऑथेंटिकेशन कर लिया फिर भी as specified in the rule 8(4A is identified on the common portal. Common portal ने ये आइडेंटिफाई किया है किस बेसिस पे, on the basis of data analysis and risk parameters. आपके अगेंस्ट कुछ रिस्क पैरामीटर्स लगाए गए जिससे पता लगा कि यहां तो भैया गड़बड़ है, तो इस केस में carrying out of physical verification जो है वो मैंडेटरी हो जाएगा एज पर अमेंडेड रूल 25, भले ही आपने आधार ऑथेंटिकेशन क्यों ही ना कर रखा हो। तो आशा करते हैं अब आपको ये पॉइंट जो है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा।
कि जीएसटी के अंदर जीएसटी के अंदर जब आप अब REGISTRATION लेने जाएंगे तो इस REGISTRATION के लिए जो नए प्रोविजंस गवर्नमेंट ने दे रखे हैं, इन नए प्रोविजंस को आप किस तरीके से अप्लाई करेंगे ताकि आपका REGISTRATION विदाउट एनी रुकावट जो है वो आपको मिल जाए। ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और regular GST income tax magazines के लिए आप इन नंबर्स पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको पूरी डिटेल्स दी जाएगी। Thank you and have a nice day.